नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। बड़ा दुख हो रहा है कि बिहार के चुनाव के नतीजे आ गए और सबसे फिसड्डी पार्टी यहां पर शिवसेना बन गई। 22 उम्मीदवार मैदान में उतारे थे उद्धव ठाकरे ने, सबकी जमानत जब्त हो गई। अब इसे आप नासमझी कहेंगे या फिर नई नई फकीरी, मेरा मतलब नए नए सेकुलरिज्म का जादू, पर सच तो यह है कि बार बार तमाचा पड़ने के बाद भी उद्धव ठाकरे सरकार को अक्ल नहीं आ रही है। पहले इतने होहल्ले के बावजूद सुशांत की मौत की जांच का जिम्मा सीबीआई को सौंपा गया, फिर विशेषाधिकार हनन के मामले पर सुप्रीम कोर्ट का विधानसभा सचिव को नोटिस, और अब अर्नब गोस्वामी की अवैध गिरफ्तारी पर सुप्रीम कोर्ट का कड़ा रुख। ये तो कुछ भी नहीं है, अभी तो एक नया रिकॉर्ड शिवसेना के नाम हो गया है। संजय राउत तो शिवसेना के मुखपत्र सामना के संपादक हैं और कितने बड़े पत्रकार और नेता हैं। इतना अच्छा टॉपिक एडिटोरियल लिखने का इतना ज़बरदस्त रिकॉर्ड बनाया है शिवसेना ने बिहार में, कम से कम उस पर तो शिवसेना नेता संजय राउत को सामना में अगले एक महीने तक हर रोज़ एक लंबा सा एडिटोरियल लिखना चाहिए था। जी हाँ, बड़ा ही ज़बरदस्त रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है शिवसेना ने। बिहार में हुए विधानसभा चुनाव में शिवसेना ने 22 सीटों पर चुनाव लड़ा था और इन सब सीटों पर ना सिर्फ उनके उम्मीदवारों की जमानत जब्त हो गई, बल्कि इन सब सीटों पर कुल मिलाकर उनके उम्मीदवारों को 3300 वोट ही मिल पाए। बिल्कुल ठीक सुना आपने, सभी उम्मीदवारों को सिर्फ और सिर्फ 3300 वोट ही मिले। अगर इसका हिसाब किताब लगाया जाए तो शिवसेना के 22 उम्मीदवारों में से हर एक को औसतन 150 वोट ही मिले, यानी कि शिवसेना के उम्मीदवारों को उनके परिवार और रिश्तेदारों तक ने भी वोट नहीं डाले। और दिलचस्प तो ये है कि इतने वोट तो किसी एक उम्मीदवार को ईवीएम पर गलत बटन दबाने के चक्कर में ही मिल जाते हैं। गौर करने वाली बात तो ये है कि बिहार में कम से कम डेढ़ लाख महाराष्ट्र के लोग भी रहते हैं। और तो और NOTA के तहत जो वोट बिहार में लोगों ने दिए उनकी तादाद भी 11,600 थी। ये तो कुछ नहीं, आंकड़े तो इससे भी और ज्यादा चौंकाने वाले हैं। इतने कि उद्धव ठाकरे समेत पूरी शिवसेना जमात की आंखें खुल जाएं। राघोपुर में शिवसेना के उम्मीदवार को सिर्फ 30 वोट मिले, जबकि यहीं पर NOTA के तहत 310 वोट पड़े थे। गया में शिवसेना के उम्मीदवार को 21 वोट पड़े, जबकि NOTA के तहत यहां पर उनासी वोट पड़े। मधुबनी में शिवसेना को तिरसठ वोट मिले, जबकि NOTA के तहत यहां पर 222 वोट पड़े। नरपतगंज में शिवसेना को 29 वोट मिले, जबकि NOTA के तहत यहां पर भी 50 वोट पड़े। बनमंखी में शिवसेना को उनतालीस वोट पड़े और NOTA के तहत यहां पर पाँच सौ उन्यासी वोट पड़े। किशनगंज में शिवसेना को उनचास वोट मिले तो NOTA को 75। ठाकुरगंज में शिवसेना को एक वोट पड़े तो NOTA को 324 वोट मिले। बहादुरगंज में शिवसेना को तीन सौ तिरासी तो NOTA को 532, मनिहारी में शिवसेना को 141 तो NOTA के तहत यहां पर 672 वोट मिले। वोट शेयर की बात की जाए तो शिवसेना का बिहार इलेक्शन में वोट शेयर रहा शून्य दशमलव शून्य पाँच प्रतिशत, NCP का वोट शेयर रहा शून्य दशमलव दो दो प्रतिशत, जबकि NOTA का वोट शेयर रहा एक दशमलव छह आठ प्रतिशत। यानी शिवसेना का सीधा सीधा मुकाबला यहां पर NOTA के साथ ही था। संजय राउत के आर्टिकल के लिए कुछ और आंकड़े भी बता देती हूं। बिहार में बीजेपी को लगभग बयासी लाख मत मिले, आरजेडी को सत्तानवे लाख वोट मिले, जबकि शिवसेना को इक्कीस हजार वोट मिले। और NOTA की बात की जाए तो NOTA को सात लाख वोट पड़े। है ना, बड़ा ही जबरदस्त और नायाब record. Guinness book of world record में तो इसे जरूर जगह मिल जाएगी, बस शिवसेना को अप्लाई करना पड़ेगा और बाकी सारे तथ्य तो चुनाव आयोग से मिल ही जाएंगे। अब आप ही बताइए, इतने बड़े रिकॉर्ड के बारे में शिवसेना के मुखपत्र में लेख ना लिखा जाए तो बहुत नाइंसाफी होगी। अब शिवसेना के बड़बोले और बड़े ही काबिल एडिटर संजय राउत की नज़र से ये आंकड़े कैसे बच गए, वो कैसे चूक गए सामना में अपने नाम दर्ज इस रिकॉर्ड के बारे में लिखने से? इतने बड़े रिकॉर्ड को नज़रअंदाज करना तो शिवसेना के सेकुलर भविष्य के लिए कतई अच्छा नहीं होगा। लोगों को पता तो चलना ही चाहिए कि अपनी विचारधारा से समझौता करने वाली पार्टी का हश्र क्या होता है। वैसे भी ये तो शिवसेना के मान सम्मान के साथ बड़ी नाइंसाफी होगी। देखा जाए तो संजय राउत को हर बात पर वाहियात अंदाज में ऊटपटांग लेख लिखने की बड़ी आदत है। बिहार की जनता ना भूली है ना भूलेगी। किस तरह से संजय राउत ने सामना में ही लेख के जरिए बिहार के सपूत सुशांत सिंह राजपूत को बदनाम करने की कोशिश की थी। एक दिवंगत आत्मा का ना सिर्फ अपमान किया था, बल्कि ये भी समझने की जरूरत महसूस नहीं की कि जिस पर वो आरोप लगा रहे हैं वो तो खुद पर लगे इन आरोपों का जवाब देने के लिए इस दुनिया में है ही नहीं। इस लेवल की तो संवेदनहीनता भरी हुई है संजय राउत में। उन्होंने सुशांत को नशेड़ी कहा था, वुमेनाइजर कहा था, उन्हें डिप्रेशन का मरीज बताया था और यहाँ तक लिख डाला था कि उन्होंने तो गर्लफ्रेंड के जाने से परेशान होकर आत्महत्या कर ली। यही नहीं, सामना में ही एक और लेख लिखकर संजय राउत ने सुशांत के परिवार के जख्मों पर भी नमक छिड़का था। सुशांत के परिवार पर यहाँ तक कीचड़ उछाला था कि सुशांत के पिता ने तो दूसरी शादी कर ली थी और इसीलिए पिता पुत्र के रिश्ते ठीक नहीं थे, दोनों के बीच तनाव था। यही नहीं, बिहार के पूर्व डीजीपी गुप्तेश्वर पांडे पर भी अमर्यादित भाषा का इस्तेमाल करते हुए काफी शर्मनाक टिप्पणी की थी संजय राउत ने। वैसे भी देखा जाए तो शिवसेना के मुखपत्र का इस्तेमाल संजय राउत ने हमेशा गालियां देने के लिए ही किया है, फिर चाहे वो बीजेपी हो, कांग्रेस हो, NCP हो या फिर सीबीआई समेत देश की बाकी बड़ी जांच एजेंसियां हों।
मजेदार तो यह है कि शिवसेना ने प्रधानमंत्री मोदी समेत बीजेपी पर उस वक्त भी लेख लिखे जब महाराष्ट्र में बीजेपी और शिवसेना की मिलीजुली सरकार थी। उस वक्त भी संजय राउत की तीखी जुबान और उनके जहरीले लेख बीजेपी पर ही जहर उगलते थे। तो कहने का मतलब यह है कि जिसके साथ सत्ता का मजा लूटा शिवसेना ने, उस पार्टी पर भी कीचड़ उछाला। लगभग 25 साल तक जिस बीजेपी के साथ शिवसेना रही, उससे सिर्फ सत्ता के लालच में सिर्फ एक झटके में ही उसने किनारा कर लिया। तो बाकी कांग्रेस और NCP की शिवसेना के सामने औकात ही क्या है, ये तो हम सब समझ सकते हैं। वैसे बिहार विधानसभा चुनाव के नतीजे देखकर तो संजय राउत ही क्या, पूरी शिवसेना ही सदमे में चली गई है। उद्धव ठाकरे का हाल तो बेहाल हुआ जा रहा होगा। बताइए, नई नई सेकुलर बनी शिवसेना को ना राम मिला ना ही अल्लाह। वैसे भी हिंदुत्व के मुद्दे को त्याग कर उसे तिलांजलि देकर परम पूजनीय बाला साहेब ठाकरे जी के संस्कारों को ताक पर रखकर शिवसेना सेकुलर पार्टी बन चुकी है। नया नया मुल्ला भी दिन में 5 बार की बजाय 10 बार नमाज पढ़ता है। ऐसे में शिवसेना को बिहार में मुस्लिम वोटों का भी बहुत बड़ा सहारा था। नई नई सेकुलर बनी इस पार्टी को तो बिहार में मुसलमानों ने पूछा तक नहीं। जरा सोचिए कितनी उम्मीद के साथ शिवसेना ने बिहार विधानसभा चुनाव में अपने 22 उम्मीदवार उतारे थे। सोचा था क्या पता किंग मेकर ही बन जाए। उद्धव ठाकरे ने तो वर्चुअल रैलियां भी की थी। वैसे संजय राउत और उद्धव ठाकरे के अति उत्साह और हिम्मत को तो दाद देनी चाहिए। हिमाकत तो देखिए शिवसेना की, उसी बिहार में चुनाव लड़ने चले थे जिस बिहार के लाडले सुशांत सिंह राजपूत को इसी शिवसेना के नेताओं ने मरने के बाद भी बदनाम किया। उस बिहार में चुनाव लड़ने चले थे जिस बिहार के होनहार फिल्म स्टार सुशांत की मौत का तमाशा बना दिया। जांच पड़ताल के नाम पर सारे सबूत मिटा दिए। किसे बचाने की जुगत में लगी रही शिवसेना, ये आज सबको पता है। बिहार के एक एक बच्चे को पता है। तीन टांग वाली सरकार में सबसे ज्यादा अगर सुशांत की मौत के सच को दबाने की कोशिश कोई पार्टी कर रही है तो वो शिवसेना ही है। वरना अगर शिवसेना सच के साथ खड़ी होती, उसकी मंशा सच को सामने रखने की होती, तो पिछले छह महीने से न्याय के नाम पर जो नौटंकी वहां चल रही है उसे क्या कहा जाएगा। सीधी सीधी जांच अगर बिना दबाव के मुंबई पुलिस ही करती तो सच कब का सामने आ चुका होता। लेकिन उद्धव ठाकरे ने इस मामले से जुड़े तथ्य छिपाने के लिए अपनी कुर्सी का जमकर दुरुपयोग किया और मुंबई पुलिस कमिश्नर परमबीर सिंह भी तो उद्धव ठाकरे सरकार की कठपुतली बने नाच रहे हैं। उन्होंने तो अपने आकाओं के कहने पर खुद कानून का पैरोकार होकर भी कानून की धज्जियां उड़ाई और अब भी उड़ा रहे हैं। कहने का मतलब है कि बिहार के लाडले से अन्याय करने वाली शिवसेना बिहार में ही चुनाव जीतने का ख्वाब पाले हुए थी और बिहार की जनता ने भी अच्छा मजा चखाया शिवसेना को। मजेदार तो ये कि अब भी शिवसेना के तेवर और हेकड़ी में कोई बदलाव नहीं आया है।
संजय राउत अपनी पार्टी का NOTA के साथ हुआ चुनावी दंगल तो देख नहीं पा रहे हैं, लेकिन बीजेपी और जेडीयू के बीच आग लगाने में लगे हुए हैं। यहां तक फरमा रहे हैं कि नीतीश बिहार के मुख्यमंत्री शिवसेना के चलते ही बन पा रहे हैं। अब इसे क्या कहा जाएगा? अब तो संजय राउत को ये देखना चाहिए कि उद्धव ठाकरे की तीन टांग वाली सीएम की कुर्सी कहीं पलट ना जाए। कम से कम कांग्रेस ने बिहार में 19 सीटें तो जीती हैं। उद्धव ठाकरे को याद रखना होगा कि कुर्सी के लिए रंग रोगन और पार्टी का कलेवर बदलना सिर्फ शिवसेना को ही नहीं आता है, बाकी पार्टियां भी अपने नफे नुकसान के हिसाब से वक्त वक्त पर रंग बदलना जानती हैं। तो मियां संजय राउत फिलहाल अपनी पार्टी का आंकलन कर लें तो उनकी पार्टी की सेहत और उनकी खुद की सेहत के लिए भी बेहतर होगा। वैसे शिवसेना के लिए ये कहावत आजकल बिल्कुल फिट बैठती है, चौबे जी चले थे छब्बे बनने पर दुबे बनकर लौटे। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो कृपया इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। देखते रहिए Capital TV.